Hello everyone, welcome to our YouTube channel. आज है एक फरवरी 2021, एक नए दिन के Current Affairs की शुरुआत करेंगे। एक नए मंथ के एक नई एनर्जी के साथ हम इस Current Affairs की यहाँ पर शुरुआत करने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के आपके पहले क्वेश्चन के साथ। यहाँ पर आज का आपका पहला क्वेश्चन है, एसबीआई यानी कि State Bank of India card ने एमडी और जो सीईओ है वो यहाँ पर नियुक्त हुए हैं। तो ये कौन नियुक्त हुए हैं? ये नियुक्त हुए हैं, आपका ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट होगा यहाँ पर ए, आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा राम मोहन राव अमारा जो है ये एसबीआई कार्ड के नए एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किए गए हैं। हम यहाँ पर बात कर रहे हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के बारे में। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी 1 जुलाई 1955 में। इसका मुख्यालय है मुंबई में। इसका पुराना नाम है इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया और इसकी टैगलाइन है the bankers to every Indian. अध्यक्ष है दिनेश कुमार खारा और एमडी जो है वो है अश्विनी भाटिया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बन जाएगा। पंजाब नेशनल बैंक के एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो ये बने हैं एस एस मल्लिकार्जुन राव। अगर हम यहाँ पर एक्सिस बैंक के सीईओ की बात करें तो ये है अमिताभ चौधरी। संदीप बख्शी हैं, ये है आईसीआईसीआई बैंक के। इसके अलावा यहाँ पर शशिधर जगदीशन है यहाँ पर एचडीएफसी बैंक के सीईओ। इसके अलावा यहाँ पर लिंगम वेंकट्टा प्रभाकर जो है ये यहाँ पर नियुक्त हुए हैं केनरा बैंक के यहाँ पर एमडी और सीईओ के रूप में। अगला क्वेश्चन है, बेंगलुरु में होने वाले तेरहवें एरो इंडिया 221 का आयोजन कौन करेगा यहाँ पर? तो ये करेगा, ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर करेक्ट होने वाला है, ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा यहाँ पर। ठीक है, क्लियर है ये चीज। अच्छा, यहाँ पर अगर हम बात करें डीआरडीओ के द्वारा यहाँ पर बेंगलुरु में होने वाले तेरहवें एरो इंडिया 2021 का आयोजन किया जाएगा। कर्नाटक के यलाहंका स्थित एयरफोर्स स्टेशन पर 3 फरवरी से तेरह तेरहवें यहां पर एरो इंडिया 2021 का आयोजन होगा। इस दौरान H A, H A L आत्मनिर्भर फॉर्मेशन फ्लाइट का प्रदर्शन भी करेगा। यहां पर यह स्वदेशी प्लेटफॉर्म है और यहां पर इसका प्रदर्शन है वो यहां पर करेंगे। इस शो में डीआरडीओ ने अपने 300 उत्पाद व तकनीक दुनिया के सामने यहां पर पेश करने की तैयारी कर रहा है। यहां पर इससे देश की पहली स्वदेशी निर्मित क्रूज मिसाइल जिसका नाम है निर्भय वो भी यहां पर शामिल है इसके अंदर, जिससे बेहद घातक मानी जाने वाली अमेरिकी टॉम हॉक मिसाइल का यहां पर भारतीय संस्करण भी यहां पर, यहां पर दिखाया जाएगा। Defence research and development organisation DRDO स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में, मुख्यालय है इसका नई दिल्ली में और अध्यक्ष है जी सतीश रेड्डी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा।
आर्थिक सर्वेक्षण 2021 के अनुसार भारत 2022 में का अनुमान लगा रहा है यहाँ पर, तो कितने परसेंट रहने का अनुमान यहाँ पर यह है माइनस सेवन पॉइंट फाइव परसेंट से लेकर यहाँ पर 2021 की और 2022 की है यहाँ पर 11 परसेंट जीडीपी ग्रोथ। आर्थिक सलाहकार है कृष्णामूर्ति सुब्रमण्यम, इन्होंने आर्थिक सर्वेक्षण 2021 के लिए यहाँ पर लॉन्च किया है। आर्थिक सर्वेक्षण 2021 में वित्त वर्ष 2021 में जो जीडीपी है ये माइनस सेवन पॉइंट फाइव फीसदी रहेगी, लेकिन 2022 में ग्यारह फीसदी तक बढ़ सकती है। किस देश के सबसे सक्रिय ज्वालामुखी जिसका नाम है माउंट मेरापी, इसने एक विस्फोट का घटना जो है वो यहाँ पर घटी है इसमें, और ये घटी है ऑप्शन नंबर डी इंडोनेशिया के अंदर। इंडोनेशिया के सबसे सक्रिय ज्वालामुखी माउंट मेरापी, इसमें हाल ही में एक विस्फोट हुआ है। माउंट मेरापी जो है ये इंडोनेशिया में स्थित है और इंडोनेशिया में सबसे सक्रिय ज्वालामुखी यहाँ पर मानी जाती है। इंडोनेशिया की बात करें, इंडोनेशिया एशिया महाद्वीप में स्थित है, राजधानी है जकार्ता, ठीक है, करेंसी है इंडोनेशियाई रुपया और राष्ट्रपति हैं जोको विडोडो। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बन जाएगा, ज्वालामुखी के कप आकार के मुंह को कहते हैं, तो ये कहा जाता है क्रेटर। विश्व का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी जिसका नाम है यहाँ पर किलामू, ये बेसिकली अमेरिका में स्थित है, यहाँ पर हवाई द्वीप जो है वहां पर। इसके अलावा यहाँ पर स्ट्राम्बोले ज्वालामुखी यहाँ पर भूमध्य सागर का यहाँ पर प्रकाश स्तंभ कहते हैं यहाँ पर इसे। और विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत जो है ये माउंट कोपो कोटोपैक्सी जो है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। लंबी समय तक विश्व की सबसे ऊंची ज्वालामुखी जिसका नाम है माउंट कोटोपैक्सी, लंबे समय तक शांत रहे विस्फोट होने वाली ज्वालामुखी को यहां पर प्रसुप्त ज्वालामुखी भी कहते हैं, तो यह भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा यहां पर। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर जी ने 2021 को भारत फ्रांस पर्यावरण वर्ष के रूप में लॉन्च किया है। वर्तमान में प्रकाश जावड़ेकर हमारे देश के कौन हैं? ये है ऑप्शन नंबर एक, केंद्रीय पर्यावरण और वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री। इनका मुख्य उद्देश्य सतत विकास के क्षेत्र में भारत और फ्रांस सहयोग को मजबूत करना और वैश्विक पर्यावरण संरक्षण के पक्ष में होने वाले कार्रवाई के प्रभाव को बढ़ाना, इसके, इससे अधिक से अधिक यहाँ पर लोगों तक पहुंचाना भी इसका मेन लक्ष्य होगा। पांच मुख्य विषयों पर आधारित होगा ये, और ये है पर्यावरण संरक्षण, जलवायु परिवर्तन, जैव विविधता संरक्षण, सतत शहरी विकास, नवीनीकरण ऊर्जा और ऊर्जा दक्षता का विकास।
अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली 5G ready network टेम जो टेलीकॉम कंपनी है कौन सी बन गई है? तो ये बन गई है ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है, एयरटेल जो है वो यहाँ पर बन गई है। टेलीकॉम कंपनी भारतीय एयरटेल ने एक भारत में 5G ready network की घोषणा की है। यहाँ पर एयरटेल ने हैदराबाद में कमर्शियल तौर पर लाइव 5G का सेवा का जो यहाँ पर सफलतापूर्वक जो परीक्षण है वो यहाँ पर ऑलरेडी सफलतापूर्वक प्रदर्शन है वो यहाँ पर ऑलरेडी कर दिया है। यहाँ पर ऐसे में एयरटेल 5G का लाइव प्रदर्शन करने वाली देश की पहली टेलीकॉम कंपनी यहाँ पर बन गई है। एयरटेल भारत में 5G network के लिए यहाँ पर एरिशन के साथ साझेदारी है वो यहाँ पर करने वाली है। एयरटेल स्थापना 7 जुलाई 1995 में, अध्यक्ष है सुनील भारतीय मित्तल और एमडी और सीईओ है वो है गोपाल मित्तल। ठीक है, इसके अलावा किस राज्य के परिवहन निगम ने लाइब्रेरी को एक नवा एक नाव पर लॉन्च किया है? पहली यंग रीडर्स बोर्ड लाइब्रेरी कहलाती है ये, और ये जो लॉन्च की गई है वेस्ट बंगाल के अंदर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा। राजधानी कोलकाता, मुख्यमंत्री है ममता बनर्जी, तृणमूल कांग्रेस पार्टी से आते हैं, इसकी स्थापना 1998 में हुई थी। और गवर्नर हैं जगदीश धनखड़ है, और मुख्य न्यायाधीश है टीबीएन राधाकृष्णन। पशु है फिशिंग कैट, राजकीय पक्षी है यहाँ पर किंगफिशर, राजकीय वृक्ष है यहाँ पर डेविल वृक्ष। और लोकसभा की सीटें बयालीस है, राज्यसभा की सीटें 16 और विधानसभा की सीटें हैं दो सौ चौरानवे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बन जाएगा। इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार एशिया प्रशांत व्यक्तिगत स्वास्थ्य सूची में कौन सा देश है वो शीर्ष पर रहा? ये रहा है सिंगापुर। इन देशों में ऑस्ट्रेलिया, चीन, Japan, Bharat, Indonesia, Malaysia, Singapore, दक्षिणी कोरिया, ताइवान, इसके अलावा यहाँ पर थाईलैंड और न्यूजीलैंड शामिल है। इन 11 देशों की सूची में भारत एशिया प्रशांत व्यक्तिगत स्वास्थ्य सूची में दसवें स्थान पर रहा। इस रिपोर्ट के मुताबिक एशिया प्रशांत के देशों में यहाँ पर सबसे अच्छा प्रदर्शन सिंगापुर का रहा है, जबकि इंडोनेशिया इस सूची में सबसे निचले पायदान पर रहा है। टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स 2020 में मॉस्को शहर शीर्ष पर रहा है। ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2021 में अमेरिका देश है वो शीर्ष पर रहा। फीफा रैंकिंग 2020 में बेल्जियम देश है वो शीर्ष पर रहा। इसके अलावा आईसीसी टी ट्वेंटी रैंकिंग 2020 में इंग्लैंड जो है वो शीर्ष पर रहा। इसके अलावा फॉर्च्यून टॉप 500 भारतीय कंपनीज में रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड है वो टॉप पर रही। विश्व कुष्ठ रोग उन्मूलन दिवस वर्ल्ड लिप्रेसी डे ये कब मनाया गया? ये मनाया गया है 30 जनवरी को।
कुष्ठ रोग एक संक्रमण बैक्टीरियाई रोग है यहाँ पर, और यह माइकोबैक्टीरियम लेप्री के कारण होता है। यह रोग मुख्य रूप से त्वचा संबंधी तंत्रिकाओं और आंखों को प्रभावित करता है। विश्व में विश्व कुष्ठ रोग दिवस जो है ये जनवरी के अंत रविवार को मनाया जाता है, लेकिन भारत में यह दिवस महात्मा गांधी की पुण्यतिथि पर 30 जनवरी को मनाया जाता है। थीम जो है वो है यहाँ पर beat leprosy and stigma and advocate for mental well being. इस महीने के जो, जो डेज हैं, वीडियो को पॉज करके एक बार इन्हें रिपीट जरूर कर लीजिएगा। 30 जनवरी 2021 भारत में शहीद दिवस कौन सी वर्षगांठ है वो मनाई गई? ये मनाई गई है तिहत्तरवीं वर्षगांठ। बेसिकली 2 अक्टूबर अठारह को ब्रिटिश भारत की बॉम्बे प्रेसिडेंसी के यहाँ पर पोरबंदर में यहाँ पर इनका हुआ था यहाँ पर, ठीक है। और इनकी जो 1948 में यहाँ पर जो नाथुराम गोडसे हैं इनके द्वारा यहाँ पर बिरला हाउस में इनकी हत्या कर दी गई थी यहाँ पर, और ये बेसिकली मोहनदास करमचंद गांधी जी के नाम से जाने जाते थे यहाँ पर, ठीक है, गांधी जी। और इन्हीं की यहाँ पर पुण्यतिथि पर हम मनाते हैं। 30 जनवरी 1948 को इनकी देहांत हो गया था और इन्हीं के नाम पर हम यहाँ पर मनाते हैं भारतीय शहीद दिवस के रूप में, ठीक है। भारत और जापान एक्ट ईस्ट फोरम की पांचवी संयुक्त बैठक में भारत की तरह से अध्यक्षता किसने की है? तो भारत की तरफ से अध्यक्षता की है बी हर्षवर्धन श्रृंगला के द्वारा। जब भारत और जापान एक्ट ईस्ट फोरम की पांचवी संयुक्त बैठक ई जो नई दिल्ली है वहां पर आयोजित की गई है और इस बैठक की अध्यक्षता विदेशी सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला और भारत में जापान राजदूत सुजुकी सातोशी जो है इन्होंने यहां पर की है। एईएफ ने पांचवी बैठक के दौरान कनेक्टिविटी, जल विद्युत सतत विकास, जल जल संसाधनों के दोहन और कौशल विकास सहित विभिन्न क्षेत्रों में पूर्वी क्षेत्रों में चल रही परियोजनाओं की प्रगति को यहां पर समीक्षा की गई है। यहां पर देश का पहला चमड़ा पार्क कौन से राज्य में स्थापित किया गया है? तो ये किया गया है डी उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश सरकार ने कानपुर जिले में देश का पहला चमड़ा पार्क स्थापित किया है। इस पार्क के बनने में पचास हजार लोगों को प्रत्यक्ष रूप से, डेढ़ लाख लोगों को अधिक यहाँ पर अप्रत्यक्ष रूप से रोजगार जो है वो दिया जाएगा। इसके अलावा लखनऊ राजधानी है, मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल, मुख्य न्यायाधीश है गोविंद माथुर। बारहसिंगा जो है ये है पशु, पक्षी है सारस, फूल है पलाश, वृक्ष है अशोक। 80 सीटें लोकसभा की, 31 सीटें राज्यसभा की और विधानसभा की 404। एक पड़ोसी देश है जिसका नाम है नेपाल। टेस्ट का क्वेश्चन है, शुभदर्शनी त्रिपाठी को किस देश में भारत का नया राजदूत बनाया गया है? तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। थाउजेंड लाइक का इस वीडियो का टारगेट रखते हैं और हाँ, बेल आइकन को जरूर दबाइए।